हेलो स्टुडेंट्स आज हम क्लास 6 का चैप्टर 1 जो पेज नमबर 12 पर है उसका थार्ड कोश्चन इंसर्ट कॉमा सुटेबली एंड राइट थान नेम्स अकॉर्डिंग टू इंडियन सिस्टम ऑफ नुमरेशन तो हम जानते हैं इंडियन नमबर इंडियन नमबर ऑफ नुमरेशन में हम कैसे लिखते हैं तो इसमें हम कॉमा कैसे लगाते हैं फिर थाउजन टैन थाउजन के बाद लगाते हैं और टैन लग के बाद लगाते हैं नेक्स्ट कोश्चन हम देखेंगे नेक्स्ट कोश्चन है इस तरीके से तो इसमें भी हम निकलेंगे वांस के बाद टैन्स हंड्रेट फिर थाउजन फिर थैन थाउजन फिर लग और फिर टैन लग तो इसमें हम कॉमाज करेंगे वांस टैन्स हंड्रेट के बाद कॉमा लगेगा फिर टैन थाउजन और टैन थाउजन के बाद कॉमा लगेगा ठीक है तो यह हमारा नेक्स्ट कोश्चन हम देखते हैं इसमें भी हम ऐसे ही करेंगे वांस टैन्स हंड्रेट थाउजन टैन थाउजन लैक टैन थाउजन लैक टैन लैक एंड करोर तो इसमें भी हम कॉमा लगाएंगे एगातर थी चर्ण करते हैं इसमें भी हमें इंडियन नंबर और नियूम्रेशन में लगाना है तो इंडियन में हम लिखते हैं Once, Tens, Hundred, Thousand, Ten Thousand, Lack, Ten Lack, Karoor Once, Tens, Hundred के बाद, Thousand, Ten Thousand के बाद, Lack और Ten Lack के बाद Then Fourth Question आता है हमारा Exercise 1.1 का Page Number 12 का इंसल्ट कॉमा सुटेबली and write the names according to international system of numeration तो international system में हम कैसे लगते हैं once, tens, hundred, thousand, ten thousand, फिर हम लगते हैं hundred, thousand फिर हम लगते हैं million और फिर ten million ठीक है तो इसमें हम कॉमा लगाते हैं हर three digits के बाद thousand, ten thousand, hundred thousand next हम देखते हैं once, tens, के बाद hundred, फिर thousand, फिर ten thousand, फिर hundred thousand और फिर million तो इंटरनेशनल में हम था three digits के बाद हम कॉमा लगते हैं once, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand right then next international में once, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million और फिर ten million तो इसमें हम लगाएंगे once, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand तो यही हमारा question number three and four का solution